Hey guys, welcome to my channel ABROCKZZ Team. यहाँ पर मैच हो रहा है यूएफए चैंपियंस लीग का लेपजिग वर्सेस मैनचेस्टर सिटी के बीच। ऑलरेडी दोनों के बीच मैच हो चुका है पहले, जिसमें मैनचेस्टर सिटी ने अच्छा प्रदर्शन दिया था, बट इसका मतलब ये नहीं कि वो टीम वीक है। बट मैं आपको बता दूं बहुत ज़्यादा रिस्की मैच है। तो बात करें, ये मेरा TELEGRAM CHANNEL लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, जाओ फटाफट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पर करो क्लिक एंड ज्वाइन हो जाओ। और गाइस हम इस वीडियो के अंदर किसी भी तरह की चीज़ को प्रोत्साहित नहीं कर रहे, वीडियो बहुत ही ज़्यादा सेफ और नॉलेजेबल है। बढ़ते हैं आगे। सो बात करें इस मैच की, देखो यार मैच है बहुत अमेजिंग, बहुत अमेजिंग मैच है। इस मैच के अंदर मैंने बताना है आपको, देखो रिस्की है, अमेजिंग इसलिए अगर जो लोग फुटबॉल लवर है तो उनके लिए तो बहुत बड़ा मैच है। तो देखो टीम मैं आपको बाद में दिखाता हूँ, सबसे पहले चलते हैं स्टैट्स की ओर, कुछ मेन स्टैट्स की ओर, ये भी बहुत ज़रूरी है। मैनचेस्टर सिटी और Leipzig two three ten member contest खेल सकते हो, फोर को अवॉइड करो, मत खेलना, ठीक है। तो बात करें कुछ प्लेयर्स की, इतनी बड़ी प्लेयर लिस्ट है, ये कोई की प्लेयर तो है नहीं ना इसमें कुछ मैं आपको बताऊंगा कि ना इसमें कोई ऐसा प्लेयर है जो आप जो आप लेने से भाई तगड़ा ही जीत जाओगे, ऐसा कुछ नहीं है। ये सारे के सारे कैप्टन ऑप्शन है और मेरी जो प्रेडिक्शन है कि इनमें से हाँ भाई चल सकते हैं तो वो है ये। देखो एर्लिंग होलांड प्रीमियर लीग का इस साल का सबसे ज़्यादा गोल करने वाला प्लेयर अगर कोई है सबसे ज़्यादा, तो वो एर्लिंग हॉलैंड है, जबकि ये इसका पहला सीज़न है प्रीमियर लीग में। ये हमेशा से बुंडेसलीगा लीग में खेलता है और ये सिर्फ बाईस तेईस साल का लड़का है। तो आप खुद समझदार हैं कि ये क्या करेगा आगे चल के। अभी तो लाइक जब बड़े बड़े प्लेयर रिटायर होंगे, लाइक रोनाल्डो, मेस्सी, ठीक है, बड़े बड़े प्लेयर कारिम बेंजेमा, जब ये रिटायर होंगे तो उस बीच में इन, इन्होंने जगह घेरनी है, इसने, कीलियन मबापे ने, विनीसियस जूनियर ने, तो ये आने वाले स्टार्स हैं। एंड फिल फोडेन की बात करें, देखो ये तो बहुत बड़ा एक वो है, ये जो पांच प्लेयर देख रहे हो इनमें से बहुत मार के भी तीन ही खेलेंगे, ठीक है। Erling Haaland, Phil Foden, Riyad Mahrez, Julian Alvarez, Rodri. Rodri means midfielder है, रॉड्री को अलग कर दो, ये ये जो बाकी है वो सारे स्ट्राइकर कम मिडफील्डर है, मतलब दोनों करना जानते हैं। तो देखो हॉलैंड को तो लेना ही लेना है, तो बचते हैं अब तीन प्लेयर, लाइक कौन, फोडेन, रियाद महराज एंड एल्वरेज। देखो मैं आपको बता दूँ रियाद महराज का गेम प्ले बहुत अच्छा है। लाइक अगर आज के मैच में एर्लिंग हॉलैंड नहीं खेलता तो समझो पक्का गोल है यहाँ पर, एल्वरेज का पक्का गोल है अगर एर्लिंग हॉलैंड नहीं खेलता, क्योंकि इसने इस, इस बार फीफा खेला था पहला, ये भी बाईस साल का लड़का है, बिल्कुल छोटी उम्र के लड़के हैं ये, जो एक आने वाले स्टार्स हैं। इसने इस साल अर्जेंटीना की तरफ से फीफा खेला था और इस पहले मैच में ही, पहले सीज़न में वर्ल्ड कप में पाँच गोल, आप खुद समझदार है, अगर तीन गोल और कर देता तो बैलन डी'ओर, सॉरी बैलन डी'ओर नहीं, वो गोल्डन बूट अवार्ड इसे मिलता, ठीक है। और बात रही बाकी फॉर्डन वगैरह की, तो ये तो चलो इंग्लैंड की तरफ से बेस्ट कर ही रहे हैं, ठीक है, अच्छी बात है। मेरे को मतलब फिल फॉर्डन से मेरे को कोई गिला नहीं है। रियाद महराज तो बहुत ही बढ़िया प्लेयर है और एल्वरेज तो नया स्टार, एर्लिंग हॉलैंड स्टार है, रॉड्री को तो लेना है, ठीक है। तो ये तो मेन प्लेयर्स हैं।
आगे कुछ बात की जाए तो लाइक टी वर्नर, तो देखो टीमो वर्नर और एंड्रे सिल्वा ये दोनों आ जाते हैं लीप्जिग के मेन प्लेयर, जिसमें से वर्नर चले ना चले एंड्रे सिल्वा का ज़्यादा चलने का चांस रहता है मेरी नज़र में, क्योंकि मैं उसको काफ़ी ज़्यादा मतलब मेरे को काफ़ी बढ़िया प्लेयर लगता है अपने पॉइंट ऑफ व्यू में। और डोमिनिक की बात करें तो यहाँ पर मिडफील्डिंग में डोमिनिक जैसी असिस्ट करना भी बहुत ही ज़्यादा रेयर है, इसलिए ये ये चाहिए सारे के सारे प्लेयर मतलब मैं कहता हूँ आज के मैच में चहेते होने वाले हैं। आगे से अगर बात करें बिग इंजरी की तो सी नकुंकू इंजर्ड है, मेन प्लेयर अभी अभी इंजरी से रिकवर हुआ था, एक डेढ़ महीना पहले भी इंजर्ड रहा है, एक डेढ़ नहीं ज़्यादा ज़्यादा रहा है, तो उस बीच में फिर इंजर्ड हो गया। तो ये कहना कि जब इंजरी हो ना तो बंदे को प्रॉपर रेस्ट कर देना चाहिए। इन्होंने बीच में शायद खिला दिया होगा तो वो दोबारा इंजर्ड हो गया, बाकी यही जानते हैं। तो नकुंकू तो नहीं खेलेगा, अगर ये खेलता तो मैनचेस्टर सिटी को गोल मारता, पक्का कह रहा हूँ, पिछली बार नहीं मारा इस बार ज़रूर मारता, इस बार क्योंकि होता है भाई कई बार ऐसा लगता है मेरे को। एंड गुलेक्सी की बात करें, ये भी इंजर्ड, डियालो इंजर्ड, स्क्लैगर इंजर्ड। देखो गुलेक्सी मेन है, नुंकू मेन है, नहीं खेल रहे दोनों, व्हाट कैन वी डू, ठीक है। आगे से अगर बात करें मैनचेस्टर सिटी की तो इकसठ परसेंट होम में विनिंग चांसेस हैं और थर्टी नाइन परसेंट लीप्जिग के विनिंग चांसेस हैं, ठीक है। और गोल चांसेस की बात करें तो Manchester City maximum to maximum कर सकती है तीन गोल, दो से तीन गोल, और लीप्जिग मैक्सिमम टू मैक्सिमम कर सकती है दो गोल, जिसमें से एक से दो गोल आ सकते हैं, ठीक है। तो ये है गोल रेशियो। बढ़ते हैं टीम की ओर, तो बात करें मैनचेस्टर सिटी और लीप्जिग की, तो आपको बता दूं टीम मेरी फेवर करेगी वो होगी मैनचेस्टर सिटी, सो आप पहले बता दूँ कहीं आप बाद में बोलो, ठीक है। और सेकंड थिंग मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर स्ट्राइकिंग के बारे में, तो स्ट्राइकिंग के अंदर सीन सीन नकुंकू तो खेल नहीं रहा, तो ये जो तिहत्तर परसेंट सिलेक्शन है ये ज़ीरो आपके सामने हो जाएगी। अगर खेलेगा तो मैं भी लूँगा, अभी तो सुनने वाले नहीं खेलेगा, तो उसकी जगह पहले ही आप ना ट्राई एंड्रे सिल्वा को ले लो। कई लोग बोलेंगे कि हम टी वर्नर ले सकते हैं, तो बेशक ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत बढ़िया प्लेयर है वो भी, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। आगे से बात करें एर्लिंग हॉलैंड की, तो यहाँ पर एर्लिंग हॉलैंड जो प्लेयर है ये यहाँ पर आ जाए, ये तो आपको पता ही है, इसके बारे में मैं जितना बोलूँ, चार हैट्रिक आ चुकी हैं इस सीज़न प्रीमियर लीग में, तो कहना ही बेकार है इसके बारे में, तो मतलब लेना ही लेना है इस प्लेयर को, तो ड्रॉप करने की अगर गलती सोच भी मत, सोचो ही मत, बात ही ख़त्म करो, ठीक है। आगे से अगर बात करें तो यहाँ पर देखो अब बचते हैं हमारे पास काफ़ी प्लेयर्स हैं, जैसे मैंने सबका नाम दिया था, मैंने रियाद महराज का दिया था, मैंने एल्वरेस का नाम दिया था, मैंने फोडन का दिया था, लेकिन लेना कोई एक है। तो उस बीच के अंदर जो इन तीनों में से कोई दो खेलेंगे तो उस बीच में मैं डिसाइड करूंगा लाइनअप्स आने के बाद। तब तक के लिए आप किसी को भी सेव कर लीजिए, रियाद को कर लीजिए, किसी को भी कर लीजिए। आगे से बात करें, केडी ब्रून का नाम इसलिए नहीं दिया था बट ले रहा हूँ क्योंकि वो काफ़ी डाउनफॉल है। अभी मैं देख रहा हूँ कि केडी ब्रून को मैं दो बार ड्रॉप किया था और मैं जीता था, जबकि इस प्लेयर को ड्रॉप करना मतलब अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारना होता था, बट अब नाउ वो थोड़ा फ्लॉप हो रहा है। और इल्के गुंडोगन को भी यहाँ पे ट्राई कर सकते हैं, किसकी जगह पर, केडी ब्रून की जगह पर। जो लोग केडी ब्रून को नहीं लेना चाहते, जैसे हम तो लेते हैं, बट मैं अभी सोचूंगा ना, अभी अभी करेंगे डिसाइड, लेकिन तब तक के लिए आप किसी को भी सेव कर लो। रॉड्रिगो तो लेना ही लेना है, इसको तो आपने ड्रॉप करना नहीं, रॉड्रिगो को तो लेना ही लेना है। आगे से बात करें तो यहाँ पर डोमिनिक जिसका नाम दिया था और एमिल फॉर्सबर्ग को लेना है, क्योंकि फॉर्सबर्ग दो बार से कंटिन्यू अच्छा कर रहा है। आप ये मान लीजिए पेनल्टी भी ले रहा है, तो पेनल्टी क्यों ले रहा है ये तो यही जानते हैं, क्योंकि ये तो बहुत बहुत मेन बात है। एंड आगे से अगर बात करें यहाँ पर डिफेंडिंग की, तो यहाँ पर मैं लूँगा सबसे पहले मैनचेस्टर सिटी के कुछ स्ट्राइक डिफेंडर्स, जिसमें से एमा कांजी एंड रूबन दियास आ जाते हैं, ठीक है, कंफर्म आ जाते हैं मेरे प्लेयर। और आगे जो दो प्लेयर बचते हैं नैथन एक और जे स्टोन्स, तो इन दोनों में से एक लेना है। I am going with J Stones. आगे से अगर बात करें यहाँ पर पीटर गुलेक्सी है इंजर्ड, जिसका नाम मैंने दिया था, वो एक है गोलकीपर आपके सामने है और ये इंजर्ड है, सो ये नहीं खेलेगा, तो इस ये नहीं खेल रहा तो इसकी जगह पर आपने कौन सा प्लेयर लेना है आपको पहले ही बता दूं, यहाँ पे लेना है ब्लैस्विच को, क्योंकि वही खेलेगा, जो भी खेलेगा you have to take that, जबकि इनका कोई कंपैरिजन नहीं है। पीटर गुलेक्सी लाख गुना अच्छा है, बट ब्लैस्विच को हमें मजबूरी में लेना पड़ रहा है क्योंकि वो नहीं खेल रहा। आगे से अगर बात करें सबसे मेन कैप्टन की स्मॉल लीग की, ठीक है, स्मॉल लीग वाले ध्यान से सुने, जो मैं भी स्मॉल लीग खेलता हूँ, ठीक है, तो कैप्टन आपका लेना चाहिए हॉलैंड, ये तो डन है। वाइस कैप्टन क्या है कि बहुत ऑप्शन है, बहुत ऑप्शन है। अभी देखना लाइनअप्स आएंगे, आप मेरे से खुद पूछोगे भाई क्या करें, ठीक है। अब देखो वाइस कैप्टन आपने किसी भी मिडफील्डर को नहीं रखना, किसी भी डिफेंडर को नहीं रखना, सिर्फ स्ट्राइकर को रखना है, दिमाग में डाल लो जो भी स्ट्राइकर खेलेगा, क्योंकि जो भी मैनचेस्टर सिटी का स्ट्राइकर खेलेगा उसके गोल चांसेस 80% से भी ऊपर होने वाले हैं, इसलिए स्ट्राइकर को ही प्रेफर करूंगा मैं इस मैच में पक्का, ठीक है। तो ये मेरा कॉम्बिनेशन है, भले वो रियाद महराज हो, भले वो जूलियन एल्वारेज हो, भले वो फिल फॉर्डन हो, जो मर्जी हो, जो भी दूसरा स्ट्राइकर खेलेगा वो मेरा वाइस कैप्टन होगा, जो भी होगा, ठीक है। और सेकंड थिंग ग्रैंड लीग वाले सुन लें, इल्के गुंडोगन जीएल के लिए मेन पिक है, ड्रॉप आउट मत करना। रॉड्री हर्नांडिस मेन पिक है, ड्रॉप आउट मत करना। और एंद्रे सिल्वा को ड्रॉप आउट मत करना। इस स्मॉल लीग में ही तीन ऐसे प्लेयर है जो ग्रैंड लीग तक प्रेफर करूँगा मैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।